तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूँ जिन samsung गैलेक्सी में एंड्रॉइड 11 का अपडेट आ चुका है या बोल सकते हैं one U I 3.0 या 3.1 का अपडेट आ चुका है दोस्तों, उसके अंदर जो कैमरा है, कैमरे के मैं आपको हिडन फीचर बताने वाला हूँ या कह सकते हैं हिडन टिप बताने वाला हूँ दोस्तों। ये हिडन फीचर या टिप मुझे जो लगे हैं कि मुझे यूज़ करने में फील हुआ है कि ये नए चेंजेस हुए हैं आफ्टर 3.1 अपडेट के बाद दोस्तों। तो ये फीचर आपको क्या है, कैसे मिलेंगे, कहाँ आपको यूज़ करना है, तो आपको एक एक चीज़ बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA tech में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ कैमरा के हिडन फीचर या हिडन टिप बताने वाला हूँ आफ्टर one U I 3.1 update के बाद। दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर अपने मोबाइल के कैमरे को ऑन करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर कैमरा जो ऑन हो चुका है। और यहाँ पर आपको दोस्तों सबसे पहला जो मुझे हिडन फीचर लगता है, आप अपने मोबाइल का जब भी यहाँ पर ऐसे करके फोकस करते हैं तो आप यहाँ पर देखेंगे आपको एक यहाँ लॉक बना हुआ आ रहा है। जब यहाँ पर आप लॉक पे क्लिक कर देंगे, अब होगा क्या दोस्तों, पहले क्या होता था, मैं पहले आपको अंतर बता दूं। लाइक पहले मैंने विदाउट लॉक करा हुआ है, तो अब यहाँ पर आप देखेंगे फोकस बार बार चेंज होता है। आप देख रहे होंगे फोकस को बार बार यहाँ पर चेंज हो रहा है। जब मैं इसको ऊपर नीचे कर रहा हूँ तो आपको दिख रहा होगा फोकस वहाँ पर चेंज होने लगा। लाइक ये देख रहे हैं ये फोकस ऐसा आ रहा है। अब मैंने यहाँ पर करा तो आप ये देखेंगे फोकस स्क्रीन ऊपर नीचे हो रहा है। आपको थोड़ा क्लियर नहीं आ पा रहा, मैं क्लियर बता देता हूँ। लाइक ये आपको दिख रहा होगा, मैंने यहाँ से, ये मेरा हाथ है, ठीक है। अब ये फोकस में है। अब मैं इसको यहाँ से करने के बाद वापस यूँ करूँगा तो आप देखेंगे पिक्चर दोबारा फोकस में ले रही है। लाइक ये यहाँ पर आ रहा है, ये फोकस यहाँ पर है। अब मैंने हाथ रख दिया तो ये हाथ को बार बार फोकस में ले रही है, बट यहाँ से हटा दूंगा तो दोबारा फोकस रहेगा। यहाँ पर आपको जो नया फीचर मिलने वाला है वो है लॉकिंग का लेके। लाइक मैंने यहाँ पर क्लिक करा और यहाँ पर इसको लॉक कर दिया। अब जितना भी मर्जी मैं इसको मूव कर लूँ, कहीं भी इसका फोकस चेंज नहीं होने वाला है, फोकस वहीं का वहीं लेने वाला है। मैं आपको एक बार और बता दूं, लाइक ये देख रहे हैं आप, इसका फोकस वहाँ पर है। अब मैं जैसे इसको पास करूँगा तो ये फोकस फिर चेंज हो गया। बट अगर मैंने यहाँ पर करने के बाद उसको यहाँ से लॉक कर दिया, अब मैं पास भी आ जाऊँगा तो उसका फोकस यहाँ पर चेंज नहीं होने वाला। आपको दिख रहा होगा फोकस बिल्कुल चेंज नहीं होने वाला, जो कि सबसे कमाल का फीचर मुझे यही लगा कि हमें कुछ ऐसी चीज़ होती है जिसको लॉक करके फोकस खींचना है तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। आप कहीं भी कैमरे को मूव करेंगे तो उसका फोकस चेंज नहीं होने वाला, फोकस वहीं पर लॉक हो चुका है, वो वहाँ से हिलने नहीं वाला है, जो कि मुझे बहुत शानदार फीचर लगता है दोस्तों। तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये नया फीचर कैसा लगा। उसके बाद दोस्तों जो सेकंड बताने वाला हूँ उसके लिए आपको करना होगा, तो उसके लिए बताने वाला हूँ, उसके लिए जैसे ही आप यहाँ पर जाएंगे सेटिंग पे, सेटिंग पे जाएंगे दोस्तों, यहाँ पर आपको एक नया ऑप्शन मिल रहा है setting to keep, setting to keep वाला। आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिल रहे हैं, camera mode, selfie angle, filter वाले। मतलब कि पहले क्या होता था दोस्तों, मैं आपको यूज़ करके बता देता हूँ। लाइक आपने ये कैमरे पे अभी वीडियो पे वीडियो पे आने के बाद आपने यहाँ से उसको बैक कर लिया। जब आप उसको दोबारा कैमरे को ओपन करेंगे तो वो बाय डिफ़ॉल्ट फ़ोटो पे ही ओपन होता है, वो वीडियो पे ओपन नहीं हुआ। बट अगर आप चाहते हैं कि जब भी मैं आपको क्लोज़ करें तो जहां आपने उसको बंद करा है, जौन से मोड पे बंद करा है, वो उसी मोड पे ओपन हो। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ सेटिंग पे जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद आपको ये नया ऑप्शन मिल रहा है सेटिंग टू कीप का। अब क्या होगा दोस्तों, अगर आप अपने मोबाइल में आप वीडियो में भी हैं, बाहर चले गए और दोबारा कैमरा से ओपन करेंगे तो आप बाय डिफ़ॉल्ट वीडियो के ऑप्शन पे ही आने वाले हैं, आपको बार-बार वहाँ सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी दोस्तों। उसके बाद दोस्तों जो दूसरा ऑप्शन है वहाँ पर है फ़िल्टर का। अगर आप कोई सी भी उसमें फ़िल्टर लगा देते हैं, लाइक आपने यहाँ पर फ़िल्टर का यूज़ कर लिया और उसके बाद अगर आप बैक आ जाते हैं, लाइक मैंने यहाँ फ़िल्टर लगा लिया है और अगर आप बैक आ गए, उसके बाद दोबारा ओपन करा तो फ़िल्टर वहाँ से हट जाता है। तो सेम वैसे ही वहाँ पर वो सेटिंग दी गई है, सेटिंग टू कीप फ़िल्टर वाली, तो आप फ़िल्टर का यूज़ कर सकते हैं। और ये एल एंगल का है, तो ये तीनों चीज़ आपको यूज़ करना है। जो भी आप एक बार सेट कर देंगे वो परमानेंट वहाँ पर सेट रहेगी, जब तक आप खुद उसको चेंज नहीं करेंगे वो वहाँ से चेंज नहीं होने वाला, जो कि अच्छा फीचर है दोस्तों। जो उसके बाद जो लास्ट फीचर मैं बताने वाला हूँ, जो मुझे लगता है यहाँ पर जब दोस्तों यहाँ पर आप फ़ोटो पे आएंगे, फ़ोटो पे आने के बाद आपको यहाँ पर मोर पे जाना है। मोर पे आपको एक ऑप्शन मिल रहा है फूड का, आपको पता होगा ये फूड का ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ पर आप देखेंगे, मैं थोड़ा सा यहाँ कैमरा एंगल चेंज करूँ तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको फूड का ऑप्शन मिल रहा है। बाय डिफ़ॉल्ट ये इतना एरो आ रहा है, ये ऐसा कुछ नहीं आता, सब ऑफ रहता है और ये सब चीज़ें यहाँ पर नॉर्मल रहती हैं। ये सब मैंने बढ़ाया हुआ है तो मैं इसको सब हटा देता हूँ। लाइक सब ऐसा आएगा, आपको ऐसा दिखेगा। यहाँ पर ये आपको ये सब ऑप्शन मिलेगा और ये ऐसा राउंड करके आप इसको टिक राउंड करके फोकस दे सकते हैं, आपको दिख रहा होगा। बट यहाँ पर जो मुझे लगता है नया फीचर जोड़ा गया है ये यहाँ पर जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर उसको एडजस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से, उसका कलर, रोटेशन, आप उसको अलग से फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं, जो कि पहले नहीं आता था। मुझे ये वाला लगता है ये वाला ऑप्शन जो मैंने आपको बता रहा हूँ ये पहले नहीं आता था, बट अभी आने लगा है दोस्तों। ये मेरे हिसाब से तीसरा फीचर था। और एक लास्ट और बता दे रहा हूँ, वो भी मुझे थोड़ा सा कन्फर्म नहीं है, पर फिर भी पहले क्या होता था Samsung A30s में, मुझे लगता है कि तो three point one twenty five mega pixel लिखा हुआ आपको दिख रहा होगा, पहले ये नहीं आता था। पहले सिंपल यहाँ पर ये आता था, एक मिनट ये मोड चेंज हो गया। पहले ये सिंपल यहाँ पर आता था 3.4, अब वहाँ पर 3.4 के साथ आपको यहाँ पर टू ट्वेंटी फाइव मेगा पिक्सल का कैमरा भी यूज़ कर सकते हैं, जो कि पहले मुझे लगता है नहीं आता था। ये आफ्टर अपडेटिंग यहाँ पर दिख रहा है दोस्तों। और मुझे कमेंट करके और बताएं दोस्तों और क्या-क्या इसमें नए चेंजेस आए और ये जो मैंने बताया आपको ये फीचर कैसे लगे दोस्तों। उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो थैंक यू दोस्तों। मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई करूंगा। और हो सके दोस्तों आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।